आदर आदाब अभिनंदन आभार मेरे दोस्तों भाइयों बहनों jhansi Bundelkhand के मेरे सारे सुनने वालों, आप सबका jhansi के jhansibazaar के फेसबुक पेज पे 2baateinaamnesaamne शो पे बहुत बहुत स्वागत है। और हम काफ़ी दिनों बाद कर रहे हैं ये शो, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक के साथ लेकर के आए हैं, इसलिए आज मुझे बहुत खुशी आपसे फिर दोबारा से मिलने की। अब मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जैसे कि आप और हम दोनों लोग कहते हैं कि ये बदलता भारत है, ये नया इंडिया है, और नया भारत की यही पहचान है कि हम वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी में से एक हो गए हैं, और वो भी हमने जो हमारे ऊपर राज करता था उसको हरा करके आज हमने ये पोजीशन हासिल करी है। इसके साथ साथ अगर आप देखिए P S L V C thirty four में हम वो कंट्री हैं जिसने बीस सैटेलाइट्स एक बार में लॉन्च करी और सन में सन ऑर्बिट में डिप्लॉय किया। इसके साथ साथ अगर मैं कहूँ आपसे, अब हम शांत बैठने वाले शहरों देशों में नहीं है कि हमारा पड़ोसी ने आकर के हमारे ऊपर हमला किया और हम किसी और देश में जा रहे हैं अपने रोना रोने के लिए। हम उसी के देश में उसी को सबक सिखा करके वापस आते हैं। ये आज का नया भारत है। तो जब भारत इतना चेंज हो गया है तो I am sure आप इस बात को मानेंगे कि भारत के अंदर की सिटीज़ भी बहुत तेज़ी से बदल रही होंगी, और इसी की पहचान आज jhansi है, जिसमें आपने हाल में देखा होगा काफ़ी सारी चीज़ें jhansi के अंदर बदलाव में आई हैं। पिछले विगत कुछ वर्षों में jhansi में जिस तरह के चेंजेस आए हैं जो आप देख सकते हैं, आपके चाहे वो आपके अटल एकता पार्क है या क्या कहते हैं बिपिन रावत पार्क है जो नए बन गए, या फिर आप ये कह लीजिए जो सोलर वाईफाई ट्रीज लगे पार्क के अंदर, जगह जगह ओपन जिम्स बने इतने सारे jhansi के अंदर। इसके साथ साथ pink toilet, CCTV cameras arrange हुए हैं, पीटीजेड, पैन टिल्ट, जूम वाले कैमराज, और उनको integrated command and control centre के थ्रू ट्रैफिक को मैनेज करने के लिए और राहगीरों का कुछ खो जाए सब चीज़ें मदद करने के लिए पुलिस की इस तक का इस्तेमाल किया जा रहा है शहर के अंदर। नारायण बाग, लक्ष्मी ताल, आतिया ताल और पानी वाली धर्मशाला का आपने मॉडर्नाइजेशन हाल के सालों में ही jhansi के अंदर देखा है। और यही नहीं, जो सड़कें चौड़ी हुई हैं, सड़कें पर रोशनी आई है, चौराहों पर रोशनी हुई है, और इसके साथ साथ जो फ्लाईओवर्स बने हैं, चाहे वो शिवपुरी रोड पे हो या अभी ग्वालियर रोड में जो बन के तैयार हो रहा है, तो लिस्ट बहुत लंबी है। साउंड एंड लाइट शो जरूर मैं आपसे कहूंगा, jhansi का जो laser sound and light show है और फकेट लाइटिंग है जो पूरे किले को घेरती है, तो एक बहुत ही ज़बरदस्त बदलाव इस शहर के अंदर आया, jhansi के अंदर आया। तो आज एक जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ वो और एक बड़ा बदलाव है jhansi के अंदर जो आया है, और उसके बारे में आज हम आपसे बात करेंगे। लेकिन बात करने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि हमारा ये शो 2baateinaamnesaamne एक प्रायोजक शो होता है, और हमारे प्रायोजक ratna laser dental clinic से डॉक्टर रजत मिसूरिया और डॉक्टर अर्चना मिसूरिया हैं, जो कि jhansi के बेस्ट मैक्सिलोफेशियल सर्जन में से एक हैं।
और Bundelkhand में जो लोगों को इतना तंबाकू खाने का आदत हो चुकी है, जिसकी वजह से उनका मुंह कम खुलता है और वो एक बहुत ही खतरनाक बीमारी की तरफ अग्रसर होते हैं, जिसका नाम है मुख कर्क रोग, यानी कि ओरल कैंसर। मैं उन सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, इल्तिजा करूंगा कि आप लोग प्लीज़ डॉक्टर रजत मिसुरिया से मिलें। उनका तजुर्बा आपको इस मुख कर्क रोग से लड़ाई में विजय दिला सकता है, उस, उस कर्क रोग को आप हरा सकते हैं। डॉक्टर रजत मसूरिया का अच्छा खासा अनुभव का फ़ायदा उठाइए, उनसे मिलिए। अगर आपका मुंह कम खुल रहा है और आपको लग रहा है आपको कुछ परेशानी है तो वो आपकी ज़रूर इसमें मदद करेंगे। इसके साथ साथ अगर आपको पायरिया है, डेंटल इम्प्लांट की ज़रूरत है या रूट कैनाल ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, या अगर आपको नोज़ बोन या जॉ बोन को ठीक करवा करके और अच्छी करवा करके अपने चेहरे पे एक अच्छी स्माइल लानी है, तो भी आप उनके क्लिनिक में जा सकते हैं। डॉक्टर रजत मिसुरिया, डॉक्टर अर्चना मिसुरिया की खुशी होगी आपकी मदद करने में। इसके साथ साथ हमारे एसोसिएट स्पॉन्सर्स हैं interior touch, Udita Gupta madam का ये शोरूम जो कचहरी चौराहे पर है, एक art best premium furniture and furnishing का कॉम्बिनेशन है, जहां आप जाते हैं तो आर्टिफैक्ट्स हो गए, वॉल हैंगिंग्स हो गई, इसके अलावा फर्निशिंग के लिए फैब्रिक हो गया, फर्नीचर्स हो गए, एक से एक बढ़िया चीज़ है। I can assure you that you will not be disappointed once you go there and will not going to come back empty handed. So that is the rich collection she have in her showroom. तो आइए अब आगे बढ़ते हैं और उस चेंज की बात करते हैं जो अब jhansi में आने वाला है, और वो चेंज है हमारा PUBLIC BIKE SHARING YOJNA, यानी public bicycle, electric bicycle sharing yojna. तो ये क्या है, पहले बात तो मैं आपको बता दूं, ये बाइक को जब मैं बोल रहा हूं तो ये साइकिल की बात मैं कर रहा हूं। तो इस शहर में बहुत जल्दी आप देखेंगे cycling का शौक दोबारा आने वाला है लोगों के अंदर। उसके दो रीज़न हो सकते हैं। एक तो लास्ट माइल यू नो जो ट्रांसपोर्टेशन होता है उसमें साइकिल बहुत गजब की चीज़ होती है, जहां आप उसको आराम से अपने घर तक ले जा सकते हैं, किसी ऑफिस जो गली वगैरह में वहां तक ले जा सकते हैं, तो इसके काम आएगी। और दूसरा जो आपको शौक होता है कि शाम को चलिए अपन एक मार्केट का चक्कर ला के आते हैं और अपन अपनी गाड़ियों को लेके जाते हैं, ये सोचे बिना कि ईंधन से कितना प्रदूषण होता है, air pollution होता है, वायु प्रदूषण होता है, उसको उससे हमारे आने वाले नस्ल को, आने वाली जनरेशन्स को कितना नुकसान होगा। और चूंकि हम सब jhansi को बहुत प्यार करते हैं तो ये चीज़ दिमाग में रखे बिना हम फिर भी किसी न किसी तरह अपनी jhansi को नुकसान दे रहे हैं। इस परियोजना के चलते आप jhansi अपने घर से इसके स्टैंड पे जाइएगा, वहाँ पे साइकिल आपको किराए में ले सकते हैं। आप कितना भी लंबा किलोमीटर मारना चाहें चक्कर आप मार के उनको वापस दे करके अपनी गाड़ी से वापस घर आ सकते हैं। अगर आपको कोई मानिक चौक के शहर का चक्कर भी लगाना है तो आराम से आप साइकिल से लगा के आ सकते हैं और इस चीज़ का मज़ा ले सकते हैं। मज़ा का मज़ा और स्वास्थ्य का स्वास्थ्य आपको मिलेगा इसी उसमें। तो जैसे कि मंडलीय आपके स्वास्थ्य अधिकारी जी ने बोला था, जिनका नाम हमारा आपका वो है प्रमोद कुमार कटियार जी, डॉक्टर प्रमोद कुमार कटियार जी, उन्होंने कहा था कि मतलब अगर आप 15-20 मिनट का cycling कर लेते हैं तो वो कहीं ज़्यादा अच्छी एक्सरसाइज है आपके वॉकिंग और रनिंग से, बिकॉज उसमें आपका शुगर कंट्रोल होता है, बीपी कंट्रोल होता है, इसके साथ साथ आपके जॉइंट्स की एक्सरसाइज होती है। और कहीं ना कहीं उनका कहना सही है, अगर आप पढ़ेंगे इसके बारे में तो आपको भी मालूम पड़ेगा। तो ये चीज़ बहुत जल्द jhansi में आ रही है। अब मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता दूं कि ये बाइक शेयरिंग क्या चीज़ क्या है। मुझे बड़ी खुशी है ये चीज़ jhansi के अंदर आ रही है। मैंने बड़े बड़े शहरों में ये देखा है बाइक शेयरिंग प्लेटफॉर्म, और मैं बार बार कह रहा हूँ बाइक शेयरिंग की जब मैं बात कर रहा हूँ तो मैं इलेक्ट्रिक साइकिल की बात कर रहा हूँ, इलेक्ट्रिक साइकिल शेयरिंग प्लेटफॉर्म। तो इसमें इस इस चीज़ का जो जन्म हुआ था बाइक शेयरिंग का, वो हुआ था 1965 में। 1965 में नीदरलैंड एम्स्टर्डम समर्स में there is a guy by the name called Mister Lud Schimmelpenninck. Amsterdam में उन्होंने इस चीज़ की शुरुआत करी। उन्होंने 50 साइकिलें लेकर के आए और उसको सफ़ेद रंग में रंगा और उसको खड़ा कर दिया लोगों के फ्री यूज करने के लिए। कहीं ना कहीं वो प्रदूषण नहीं चाहते थे शहर के अंदर, कहीं ना कहीं वो एक अच्छे नेचर नेचरिस्ट थे और एनवायरमेंटलिस्ट थे। तो उन्होंने सोचा कि हम अपने शहर को साफ रखेंगे, आबो हवा अच्छी रहेगी, सबको अच्छा लगेगा। ये चीज़ उन्होंने करी और इसका फ़र्क बहुत जल्दी सबके नज़रों में आया। इस चीज़ से आगे हर शहरों में, हर बड़े कंट्रीज में ये चीज़ फॉलो होने लगी और अब ये इंडिया में कई शहरों में है और अब jhansi आ रही है। तो ये चीज़ 1965 में शुरू हुई थी नीदरलैंड एम्स्टर्डम में, and 50 bikes are painted by Mister Lud Schimmelpenninck, and Amsterdam से उन्होंने अपनी उस साइकिल की सर्विस को शेयरिंग बेसिस पे शुरू किया था। Now let's come down to the point as to uh, who's going to take this uh, tender. The tender has already been awarded by the Jhansi Smart City Limited, uh, the people who got the biggest changes in the Jhansi city, and uh, they have awarded this uh, tender of uh, you know electric bike sharing yojana का जो tender है uh, with MYBYK. Now MYBYK is not a new name for this uh, entire thing. MYBYK is a startup owned by Mr. Arjit Soni. Arjit soni साहब इसके फाउंडर सीईओ हैं my bike India की, और ये स्टार्टअप अहमदाबाद से शुरू हुआ था और वहाँ पे इन्होंने इसका इसको करीबन एक पचास साइकिलों से और एक दो डिपो से शुरू किया था और उसके बाद इनकी साइकिल बढ़ती गई और आज के वक्त जो नेटवर्क है इनका वो इस तरीके का क्या एक हज़ार से ज़्यादा तो इनके हब्स हैं, यानी my bike hubs, जहाँ गाड़ियाँ खड़ी होती हैं, इनकी साइकिलें खड़ी होती है इलेक्ट्रिक वाली, my bike hubs हैं एक हज़ार से ज़्यादा पूरे देश में, और दस हज़ार से ज़्यादा इनके पास माई बाइक्स हैं, यानी इलेक्ट्रिक बाईसाइकिल्स हैं। सात लाख पचास हज़ार से ज़्यादा इनके पास यूजर्स हैं इंडिया के अंदर, सात लाख पचास हज़ार से ज़्यादा इनके पास यूजर्स हैं इंडिया के अंदर जो यूज़ कर रहे हैं इनकी साइकिल्स को। और ये बंदा अपने आप में एक सीए है और एक पैशनेट बंदा है जो कि एक अर्बन मोबिलिटी को रिजॉल्व करना चाहता है वाया साइकिल्स और आपका ट्रांसपोर्टेशन, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सॉल्यूशंस में मदद करना चाहता है। तो this is this guy Arjit Soni, who is the founder CEO of MYBYK Cycles and Cycle Services, shared cycle services. This is the company who is coming into this city Jhansi, और jhansi में ये बड़ा लंबा चौड़ा एक अच्छा काम करने वाले हैं। आगे आपको और इंटरेस्टिंग खबर देता हूं कि arjit soni साहब यानी my byk जो है यहाँ पे, वो आपको यहाँ पर देंगे कुछ। अच्छा, my byk को मैं आपको बता दूं पहले बात, ये अहमदाबाद की कंपनी ज़रूर है, लेकिन इनके, इनका जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी शहरों में है। लाइक ये अहमदाबाद में है जो ये सर्विस दे रहे हैं, इसके अलावा मुंबई में है, इसके अलावा पुणे में है, इसके अलावा कोची में है, इसके अलावा इंदौर में है, और इसके अलावा उदयपुर में है, वालसाड में है। तो इतनी जगहों पे MYBYK is already providing the services. और जैसे कि मैंने आपको बोला, हज़ार प्लस my byk के हब्स हैं, टेन थाउजेंड प्लस इनके पास इलेक्ट्रिक बाईसाइकिल्स हैं, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर इनके पास प्रैक्टिकल ऑलरेडी करंट यूजर्स हैं। तो what I am trying to say is this, they are very experienced people into this service and they are coming with their expertise into this city. Uh, let's welcome them, let's give them all the help and the support they require to, you know, get this city more cleaner, more greener, stuff like that. अब jhansi में क्या करने वाले वो भी आपको बता देता हूँ। jhansi में इनके my byk हब्स जो आएंगे वो ट्वेंटी होंगे। अब ये हब क्या होता है? ये बेसिकली वो जगह है जहाँ बाईसाइकिल्स चार्ज होती हैं, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रिक बैटरी भी लगी हुई है, और दूसरा ये वहां पे खड़ी होती है, वहीं से आप उसको किराए पे ले सकते हैं। तो ये ट्वेंटी, ट्वेंटी my byk हब्स अभी बनाएंगे jhansi शहर के अंदर, बीस, ठीक है। और इसमें आएंगी कुछ एक सौ इक्यासी साइकिल, वन एट्टी वन साइकिल्स आपकी jhansi शहर में आएंगी, जो इलेक्ट्रिक साइकिल्स होंगी, जिनको आप पैडल कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि jhansi चूंकि थोड़ा ऊपर नीचे, थोड़ा पहाड़ी और पत्थरों का वो है, तो अगर आप थक जाएं तो बैटरी से चला करके आराम से अपनी जगह तक पहुंच सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी बात है, जितनी साइकिल करना चाहे उतनी साइकिल कीजिए और उसके बाद एक्सेलरेट कीजिए, तो आपका साइकिल जो है बैटरी से चलेगा, आपको थकने की ज़रूरत नहीं है। तो ये एक बहुत बढ़िया बात है। इसके अलावा और आपको इसकी एक अच्छी बात बता दूं कि ये सारी की सारी जो आपको इलेक्ट्रिक बाइक से सर्विस है, ये आपको वाया मोबाइल एप्लीकेशन मिलेगी, यानी कि आप अपने ऐप से जाइए, उसको हायर कीजिए, लॉक आपके ऐप से खुलेगा, आप उसको साइकिल को निकाल लीजिए। उस साइकिल में जीपीआरएस फिट है तो कुछ उल्टा सीधा मत सोचिएगा, सीधे सर्विस लीजिए और उसको उसके दूसरे, अ, जो स्टेशन, नियरेस्ट स्टेशन है आपके डेस्टिनेशन के पास में हब, वहां जाकर के उसको छोड़ दीजिए, गाड़ी अपने आप लॉक हो जाएगी। बहुत ही अच्छी सर्विस है, नीट एंड क्लीन काम है, कोई हैंकी पैंकी स्टफ नहीं करना, क्योंकि जीपीआरएस तो लगा ही है उसके अंदर, साथ में वो तीसरी आंख jhansi की काम करती है, ICC, integrated command and control centre, cameras, right. तो ध्यान रखिए।
मज़े लीजिए सर्विस के, लेकिन कुछ गलत मत सोचिए, ये ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ जो है my bike company arjit soni साहब लेके आ रहे हैं। I feel really elated and very happy to talk about it because Jhansi smart city uh, under the CEO Mr. Pulkit Garg is doing some phenomenal work and it's been noticed by each and every citizen of Jhansi. कोई भी ये नहीं कह सकता कि पिछले तीन साल में Jhansi में बदलाव नहीं देखने को मिला, बिकॉज बड़े-बड़े बदलाव देखने को मिले, चाहे वो इलेक्ट्रिक बसेस का आना हो या फिर वो एक से एक चीज़ें जो अभी हो रही हैं आतिया ताल में म्यूजिकल फाउंटेन हो। So lot of things are already in the in have already been changed and is already in the phase of getting changed. This is something which is very new and just just been talked about now, and this is going to happen very, very soon. So I'm sure I'm excited about it. I'm e-, I'm very, very confident you would definitely be equally excited on this. Uh, so I think it will gonna be a good idea wherein हम अपने, uh, जहाँ पे ज़्यादा, uh, वो रहती है ना, रश रहता है, ट्रैफिक रहता है, जैसे कि मानिक चौक हो गया, वहाँ पे आपको पैदल नहीं चलना है तो आप बाईसाइकिल करके आराम से अपना काम करके बड़े बाजार तक जा करके आप आराम से आ सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको लाइट के मज़े लेने हैं, कहीं पे चाप के लिए रुकना है, कहीं पे यू नो कुछ और चीज़ मिठाई के लिए रुकना है, कहीं कुछ चाय कॉफ़ी पीनी है, तो उसके लिए आप आराम से बाईसाइकिल से चक्कर मारिए लाइट चौराहे का। एंड, uh, uh, सी देखिए, इसका आप एग्जाम्पल इससे ले सकते हैं कि अभी वर्ल्ड बाईसाइकिल डे यानी थर्ड जून को जो निकला है, Jhansi ने बाईसाइकिल डे बनाया, उस पर एक बहुत फाइव किलोमीटर्स की रैली निकाली, प्रोग्राम का नाम दिया राहगिरी। आप यकीन नहीं करेंगे, उस इवेंट में खुद पुलकित गर्ग जी अपनी साइकिल लेकर के आए थे उस इवेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए। इसके अलावा वो आपने देखा होगा, अपने न्यूज़पेपर्स में पढ़ा होगा कि पुलकित गर्ग जी अपनी साइकिल से कभी कभार अपने ऑफिस पहुंच जाते हैं और cycling करके अपने मीटिंग्स अटेंड करने चले जाते हैं। This sets an example. A person of such an stature, if he can think of, if he can think of doing all this just for our cleaner environment, for our swasth, uh, happy, you know, basically a healthy uh, environment, I think uh, हम सबको भी सोचना चाहिए इस, इस, इस तरफ, और साइकिल चलाने का जो मज़ा हमने बचपन में लिया है उसको रिक्रिएट करना चाहिए। uh, स्वास्थ्य का स्वास्थ्य मिलेगा, तबीयत खुश होगी। अगर आप अपने बच्चों को साथ में cycling कराएंगे तो उनका एक एनलाइटनमेंट होगा, उनकी सोच बढ़ेगी और वो बड़े होकर के अपने बच्चों को और अच्छा शिक्षा दे पाएंगे। अगर आप उन्हें बोलेंगे आप ये क्यों करवा रहे हैं, पर्यावरण को बचाने के लिए, अपनी सिटी को क्लीन रखने के लिए, तो वो भी cycling को एक अच्छी तरह से प्रस्तुत करेंगे अपने आगे जनरेशन्स के लिए, और इससे हम एक समाज को दूसरी तरफ ले जाएंगे, एक ज़्यादा अच्छा स्तर पर उठा पाएंगे। Jhansi एक, जैसे कि हमेशा कहते हैं, एक मैच्योर ऑडियंस की सिटी है। आई थिंक हमारी ये मैच्योरिटी कहीं ना कहीं हमारे Jhansi में कंट्रीब्यूट करे, क्योंकि हम लोग देखते हैं कई कई बार बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हुई हैं, लेकिन जैसे कि हालिया एग्जांपल बताऊं, न्यूज़पेपर में मैंने देखा था ये बात, इतना अच्छा जो पुल बना है शिवपुरी रोड पे फ्लाईओवर, उसके नीचे इतनी अच्छी चित्रकला कराई गई थी Jhansi smart city ltd द्वारा।
बड़े अच्छे अच्छे हीरोज़ की चित्र बनाए गए थे उसमें, चाहे लक्ष्मीबाई जी हों, झिलकारी बाई जी हो, गुलाम गौस खां साहब हों, इन सब के ऊपर कोई पोस्टर चिपका जाता है, कोई कुछ चिपका जाता है, उसको गंदा कर देते हैं, उसको उसको ऊपर कुछ पेंट वो कर देते हैं, गलत सलत चीज़ें कर देते हैं, जिससे हमारी शहर की सुंदरता खराब होती है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न, और मैं आप सबको भी वही रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न समझता हूं कि प्लीज़ ऐसा करने से दस बार पहले सोचिए। हमारे शहर को सुंदर करने के लिए पैसा लगाया जा रहा है और इस पैसे को बर्बाद ना होने दें, बल्कि हम दिखा सकें लोगों को जो आ रहे हैं बाहर से हमारे शहर में कि भैया देखो, हम भी किसी you know बाहर के शहर से कम नहीं है, हमारा शहर बहुत सुंदर है, हम सजा के संवार के रखते हैं। हम ये सब, ये जो पोस्टर चिपकाना है ये फ़ौरन बंद कर देना चाहिए। बल्कि मैं दरख्वास्त करूँगा you know नगर निगम से कि जिस पोस्टर पे जिसकी भी फ़ोटो लगी है, जिस किसी का भी इंस्टीट्यूशन का नाम लिखा है, आप उस पर हेफ्टी पेनल्टी लगाइए, ताकि वो अपने लोगों को मना कर सके भैया जो पोस्टर्स है ना इस जगह पे मत लगाना जहाँ पे एक अच्छा खासा कोई चित्रकला हो रखी हो या जहाँ पे डेकोरेशन खराब हो रही हो शहर की। So I guess uh, I'm sure you would have been excited to hear all this, as I am excited about telling you all this. So let's hope uh, for the best. Let's wait for some more time. This is going to happen very, very soon. And uh, आज चूंकि बहुत अच्छा ये डिस्कशन का टॉपिक था, मुझे आप लोगों को बताना था ये सब चीज़ें जो हुई हैं, और मुझे इंतज़ार है you know shared bike yojana का, पब्लिक शेयर्ड बाइक योजना का, तो हम इसका इंतज़ार बहुत दिनों से कर रहे हैं। ग्वालियर में भी ये दूसरी कंपनी कर रही है, कुछ कम पास की सिटीज़ में देखते हैं तो लगता है कि हमारी सिटी में क्यों नहीं है। तो अब आपका इंतज़ार ख़त्म हो रहा है, बस कुछ समय और, उसके बाद हम सब मिल के करेंगे cycle. Thank you so much. Have a great weekend. Have a great fantastic evening. Love you and we'll meet you soon. Thank you so very much.